तो गाइज हम इस शेवर को करते हैं यूज़, ठीक है, और देखते हैं कि ये हमारी बियर्ड कितनी हद तक क्लीन कर सकती है। तो गाइज सबसे पहले हम करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग। तो आप देख सकते हैं ये हमारे पास इसका डब्बा है पूरा वाल का। यहाँ पे आप देख सकते हैं वाल की मैचिंग दे रखी है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये travel shaver यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। और आप इसको कहीं भी ले जा सकते हो अपने साथ कैरी करके। तो कुछ इस तरह का ये इसका बॉक्स है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। टू ईयर वारंटी इसमें हमें मिल रही है कंपनी की तरफ से, ठीक है। और आप इसमें देख सकते हैं सारा, यहाँ पे आप देख सकते हैं 45 मिनट्स रनिंग टाइम, और क्या चाहिए यार, बहुत बढ़िया है तो, ठीक है। इसमें यहाँ पे एट पीसेस कुछ दे रखा है यहाँ पे, ठीक है। The brand use by professional, ये ब्रांड जो है वाल, ये प्रोफेशनल यूज़ में आता है। जितने भी हेयर सैलून वाले जितने भी लोग होते हैं प्रोफेशनल, जितने भी यूनिसेक्स सैलून या कोई भी सैलून होंगे प्रोफेशनल, वो सारे ब्रांड के प्रोडक्ट यूज़ करते हैं। जितनी भी मशीनें ब्रांड की यूज़ करते हैं वो सारी वॉल की यूज़ करते हैं। तो ये वॉल कंपनी बहुत बड़ा ब्रांड है। मैंने देखा है इस कंपनी के मैंने ट्रिमर वगैरह बहुत जगह देखे हैं, यहाँ की अमेरिका तक मैंने देखा है वॉल की जितनी भी मशीन वगैरह जितनी भी हैं हर जगह यूज़ होती है, ठीक है। तो अब हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, बाकी तो आपने देख ही लिया गाइस। और मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप भी देख सकते हैं पच्चीस सौ रुपये यहाँ पे इसकी एम आर पी है। गाइस अगर आप इसको परचेज़ करना चाहते हो तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप डिस्क्रिप्शन में मेरे लिंक से वहाँ से जाके परचेज़ कर सकते हैं, आपको वहाँ पे सस्ते में मिल जाएगा, ठीक है। आप डिस्क्रिप्शन में जाना सिंपली, वहाँ से लिंक क्लिक करना और आप सीधा इसकी अमेज़ोन की वेबसाइट पे पहुँच जाएंगे। तो आपको ट्रिमर वहाँ से बहुत अच्छे से इजीली सस्ते रेट में मिल जाएगा। ये इसका एम आर पी है पच्चीस सौ रुपये, ठीक है। बाकी चलिए इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और इसके रिव्यू देखेंगे भी क्या क्या कैसा है ये यूज़ करने में। तो इसको ओपन करते हैं हम पहले। तो गाइज़ आप देख सकते हैं कितना प्यारा ये यहाँ पे दिया गया है, इसमें कितना क्यूट लग रहा है देखने में भी, आप देख सकते हो बहुत ही क्रोम फिनिश में अच्छे से बनाया गया है। तो गाइज़ ये एल्युमिनियम का है, बहुत क्रोम फिनिश में बना है, देख सकते हो आप कितना प्यारा एक लंच बॉक्स के डब्बे की तरह है। तो मेरे लिए तो बढ़िया हो गया भाई, मैं तो अपना लंच बॉक्स यही बना लूँगा, इसी में अपना लंच वंच सारा मिठाई वठाई सब इसी में लेके जाऊँगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वॉल की इस पर बैचिंग दे रखी है, ठीक है। और बाकी यहाँ पे कुछ बुक्स हैं, तो ये आप देख सकते हैं, ये गाइड दे रखी है इसके अंदर कैसे आपको यूज़ करना है वगैरह वगैरह सब कुछ इसके अंदर दिया गया है, तो आप चेक कर लेना आराम से, ठीक है। और उसके बाद आप ये देख सकते हैं ये वारंटी कार्ड है दोस्तों, ठीक है। ये इस तरह से आपको वारंटी कार्ड मिल जाएगा। यहाँ पे आप इसमें डिटेल्स फिल कर सकते हैं, जैसे आपने जब भी मंगाया होगा आप यहाँ पे अपनी डिटेल्स फिल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे अपने प्रोडक्ट का मॉडल नंबर डाल सकते हैं, डेट वगैरह और जो भी सब कुछ है आप यहाँ पे फिल करके इसको रख लेना। ये वारंटी कार्ड है, बहुत काम आएगा आपके। तो चलिए, जो हमारा खजाना है वो इसी तिजोरी में है और ये तिजोरी हमारे लिए खोलनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि मैं बहुत मुश्किल तक इस तिजोरी तक पहुँचा हूँ। तो चलिए गाइस, हम तिजोरी से खजाना निकाल लेते हैं, बहुत कीमती खजाना है। आह आह इसके लिए मैंने बहुत बड़ी जर्नी करी। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं हमें एक पाउच मिला यहाँ पे इस तरह का, ठीक है। शायद इसमें हम अपना शेवर रख के ले जा सकते हैं, इसलिए पाउच दिया गया है कहीं भी, ठीक है। कैरी कर सकते हैं हम इसमें आराम से। तो इसको साइड में डाल देते हैं क्योंकि ये थैला तो खाली है, इसमें तो कुछ मिला नहीं खजाना। तो मेन हम बात करते हैं अपने शेवर की। तो आप देख सकते हैं गाइस, ये हमारा शेवर है, ये देख सकते हैं दोस्तों कितना प्यारा है। ये क्रोम फिनिश में यहाँ पे दिया गया है, ये वॉल की यहाँ पे बेचिंग दी गई है, यहाँ पे भी क्रोम फिनिश दी गई है पूरी। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी लुक दी गई इसकी, यहाँ पे भी क्रोम फिनिश में दिया गया है पूरा, ठीक है। और यहाँ पे आपको चार्जिंग का पॉइंट दिया गया है और यहाँ पे इसका ये कैप दिया है। इस कैप को ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं, वाह वाह वाह, क्या मस्त शेवर है यार, बहुत ही औसम चीज़ है दोस्तों, बहुत अच्छा क्वालिटी का है, मेटल का एकदम, देखो बहुत अच्छी क्वालिटी का है। और यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हैं, ये ऑन ऑफ के लिए बटन दिया गया है, ठीक है। तो अभी तो बहुत प्यारा लग रहा है, इसका वेट भी लगभग ठीक ठाक है, ज़्यादा वेट नहीं है इसके अंदर, लेकिन इसको हाथ में लेके फील हो रहा है कि बहुत अच्छा मतलब क्वालिटी का है और यूज़ करने में भी बहुत ही बढ़िया होगा, जहाँ तक मुझे ऐसा फील हो रहा है इसको देख के, ठीक है। बहुत अच्छा फील हो रहा है और बहुत क्वालिटी इसकी, बहुत सॉफ्ट क्वालिटी आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट क्वालिटी है गाइस, ये देख सकते हैं। क्लोजअप देखो आप इसका पूरा, वाह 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 वाह, बहुत बेहतरीन है, बहुत शाइनिंग लुक दी गई है इसके अंदर, बहुत ही क्रोम फिनिश भी, बहुत फिटिंग इस विटिंग इसकी बहुत प्यारी दी गई है। ये चार्जिंग इंडिकेटर है यहाँ पर, ठीक है। और बाकी ये सारा लिखा है मेड इन चाइना वगैरह वगैरह वॉट जो भी आप है देख लेना बाद में, तो इतना तो आप समझ ही जाते हो, ठीक है गाइज। तो चलिए इसको रखते हैं हम साइड में, बाकी और चीज़ें देखते हैं इसके अंदर क्या क्या हमें मिलने वाला है। तो हम कैप लगा देते हैं, क्योंकि कैप लगाने से हमारा खजाना कहीं जाएगा नहीं, ख़राब नहीं होगा। उसके बाद आप देख सकते हैं गाइज यहाँ पर ये हमें जाली दी गई है एक्स्ट्रा, ठीक है। ये दो जाली हमें एक्स्ट्रा दी गई है, अदरवाइज़ आपकी उसमें से जाली ख़राब हो जाती है तो आप दूसरी जाली यहाँ से यूज़ कर सकते हो लगा के, ठीक है। तो ये जाली भी हम साइड में रखते हैं, यहीं रख देते हैं। और उसके बाद हमें जाली के लिए देख सकते हैं आप दो ब्लेड दिए गए हैं, दो जाली के लिए दो ब्लेड हैं, एक ब्लेड उसके अंदर ऑलरेडी है, तो लगभग हमें तीन ब्लेड इसमें दिए गए हैं यूज़ करने के लिए। तो ये भी बहुत बढ़िया है, अगर आपका एक ब्लेड ख़राब होता है तो आप बाद में और भी ब्लेड चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो आपको अलग से परचेज नहीं करना पड़ेगा। और अब हम देखते हैं कि इसमें और क्या है। तो गाइज यहाँ पर ये एक डाटा केबल दी गई है इसको चार्ज करने के लिए, ठीक है। ये भी बहुत अच्छी क्वालिटी की केबल है, तो इससे हम इसको चार्ज कर सकते हैं। इसको भी रख देते हैं तिजोरी में। और यहाँ पे ब्रश दिया गया है सफाई करने के लिए इसकी, ये देख सकते हैं। अगर आप इसको यूज़ करोगे तो आपको साफ़ करना बहुत ज़रूरी है, तो हम इसको रख देते हैं तिजोरी में। तो गाइस जैसे कि आपने देख ही लिया, हमने सारी चीज़ें आपको दिखा दी, इसमें क्या-क्या चीज़ें मिली हैं। और शेवर का मैंने आपको अच्छे से पूरा दिखा दिया क्लोज़अप में, पूरा कितना अच्छा फिनिशिंग में बनाया गया है इस मशीन को, ठीक है दोस्तों। और गाइज अब बात आती है कि वर्क कैसे करता है। इम्पोर्टेंट ये है कि इसका काम कैसा है, कैसे ये यूज़ होता है और इसको यूज़ करने के बाद किस तरह से हमें फील होगा कि क्या यूज़ में किस काम में आ रहा है, क्योंकि ज़ीरो ट्रिमर भी आते हैं आजकल बहुत सारे। तो ये शेवर है तो इसका काम क्या है वो हम देखेंगे। तो चलिए अब हम प्रैक्टिकली मैं अपने ऊपर इसको यूज़ करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो गाइज़ अब मैं इसको अपने ऊपर यूज़ करने वाला हूँ। आप देख सकते हैं मेरी कुछ बियर्ड है, ठीक है। और बाकी आप देख सकते हो मैंने कल ही सेट कराई है बियर्ड, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को इसका रिव्यू दिखाने के लिए आज अपनी शेप को क्लीन कर देता हूँ। देखते हैं क्या इसका रिव्यू है। तो गाइज हम इस शेवर को करते हैं यूज़, ठीक है, और देखते हैं कि ये हमारी बियर्ड कितनी हद तक क्लीन कर सकती है। कर लेते हैं स्टार्ट इसको और करते हैं हम अपनी शेव क्लीन। ओके गाइज, तो इसको ऑन करते हैं पहले। सो गाइज जैसे कि आप देख सकते हैं इस साउंड जो क्वालिटी है इसकी वो भी बहुत प्यारी है, बहुत ज़्यादा नहीं है। तो चलिए हम इसको करते हैं। तो गाइज जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी क्लीन हो गई है इससे बियर्ड, बिल्कुल देख रहे हो कैसे शाइनिंग सी आ रही है। ये लगा लो कि इसमें मेरे जो शेविंग में है बाल तो मतलब बचे ही नहीं, बिल्कुल स्मूथ हो गई स्किन। देखो देख सकते हैं बिल्कुल भी बाल नहीं बचे गाइस। इसने तो बिल्कुल मतलब ऐसे शेव कर दिए ना जैसे आपने रेजर से ब्लेड से शेव किया होगा। तो इसका रिव्यू अगर मैं दूं तो मेरे हिसाब से तो एकदम बढ़िया है। मैं तो पूरे पूरे के पूरे फाइव की रेटिंग देने वाला हूँ इसको, क्योंकि इसने बियर्ड इस तरह से शेव किया है ना, मतलब कोई देख कह नहीं सकता आपको कि आपने शेव करी है या कुछ किसी ट्रिमर से शेव की है। तो ये जो शेवर है बहुत बेहतरीन है। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, वो बाबा जी वाली बियर्ड मत बनाना भाई इससे, उसके लिए बिल्कुल नहीं है। अगर आप शेवर करना चाहते हो ना इससे, तो सबसे बढ़िया है कि आप पहले अपनी बियर्ड को ज़ीरो करो, ज़ीरो करने के बाद इसको यूज़ करना, ठीक है। तब जाके आपकी बियर्ड बिल्कुल क्लीन शेव की तरह एकदम फाइन लुक दे पाएगा ये ट्रिमर, समझ रहे हो। क्योंकि मेरे बा मेरी जो बियर्ड थी भी थोड़ी बड़ी थी काफ़ी, मैंने ज़ीरो तो नहीं की थी, लेकिन इसने फिर भी हटा दिए सारे, रिमूव कर दिए बहुत अच्छे से एकदम सब कुछ। मैंने आपको आ, सामने ही दिखाया आपके पूरा ट्रिमर यूज़ करते हुए, ठीक है। मैंने वीडियो कहीं स्किप भी नहीं की और आ, बहुत अच्छे से इसने शेव किया है मेरी बियर्ड को। तो मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करूंगा, अगर आप shaver यूज़ करना चाहते हैं तो यार देखो, आपको दो चीज़, दो ट्रिमर की तो ज़रूरत पड़ेगी, एक ज़ीरो करने के लिए, दूसरा ये शेवर के लिए। अगर आप बिल्कुल क्लीन शेव चाहते हो, अगर आप रेजर लगाना नहीं चाहते, तो ये शेवर उन लोगों के लिए तो ज़्यादा बेस्ट है जो डेली या हर दो दिन में शेव करते हैं, क्योंकि छोटे छोटे बाल निकल ही आते हैं और इससे आप शेव कर लोगे तो आपको रेजर की नीड ही नहीं है। कहीं भी आप ट्रिमर लेके चले जाओ, अगर कहीं ऑफिस के लिए भी लेट हो रहे हो ना आप, तो आपको कोई हिचकिचाने वाली प्रॉब्लम वाली बात नहीं, क्योंकि ये शेवर आपको कहीं भी आप किसी भी वॉशरूम में जाना और इसको फटाफट मार लेना, उनके लिए जो मतलब दो तीन दिन में शेव कर लेते हैं उनके लिए ठीक है ऐसे। बाकी जो और भी कोई यूज़ करना चाहता है तो पहले अपनी बियर्ड को भाई ज़ीरो करना, फिर इसको यूज़ करना, तब जाके बेस्ट लुक दे पाएगा आपकी बियर्ड को, मतलब बिल्कुल शेव कर देगा। देख सकते हो आप, मूछ वगैरह बियर्ड एकदम बढ़िया शेव कर दी भाई इसने, मज़ेदार शेवर एकदम बहुत बढ़िया। और गाइस बाकी मैं आपको बता देता हूँ, इसको ना बिल्कुल शेव को, शेवर को, ट्रिमर को, मतलब जो भी है यार, शेवर को एकदम सफाई से रखना। और मैं आपको बता दूं इसको खोलना कैसे, क्योंकि इसमें आप देख रहे हो कोई बटन वटन नहीं दिया है इसको खोलने के लिए, आप कैसे इसको सफाई करोगे। तो इसको खोलने का जस्ट सिंपल सा लॉजिक बताता हूँ। यहाँ पे इसको पकड़ना, यहाँ से इसको ऐसे टेढ़ा प्रेस करना, ठीक है। यहाँ से लूज हो जाएगा, यहाँ से टेढ़ा प्रेस करोगे तो ये यहाँ से लूज हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये लूज हो गया है, ठीक है। और इसको आप इस तरह से यहाँ से पूरा ओपन कर लेंगे, तो आप देख सकते हैं पूरा ओपन हो गया। मैंने अभी जो यूज़ किया, आप देख सकते हैं कितने हेयर लगे हुए हैं इसके अंदर, ये देखो भरे हुए हैं बाल, देख रहे हो, ये, ये देखो। तो इस तरह से आप इसकी क्लीनिंग भी कर सकते हो।
भाई देखो सीधे सा लॉजिक है, लड़की हो, बीवी हो, गर्लफ्रेंड हो, मशीन हो, बाइक हो, गाड़ी हो, घड़ी हो, जो भी हो, हर चीज़ की केयर करनी बहुत ज़रूरी है, तभी लंबे टाइम तक आपका साथ देती है, ठीक है। बाकी कभी इसमें कोई प्रॉब्लम आए ना तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा इसी चैनल पे कि भाई इतने सालों बाद आज ये प्रॉब्लम इस ट्रिमर में आया है, शेवर में, तो मैं आपको बताऊंगा ये ज़रूर, ठीक है, ध्यान रखना इस बात को। तो गाइज आज का इस वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। हमने आपको आज पूरा रिव्यू दे दिया इस शेवर के बारे में और पूरी वीडियो ख़त्म समाप्त हो चुकी है। और अब आपसे बोलना चाहता हूँ, सबसे पहले तो आप ये याद रखो, अगर आप इसको मंगाना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, वहां से ऑर्डर करके मंगा लेना, वरना पच्चीस सौ रुपये की कहीं मार्केट से खरीदोगे तो मैं लिंक शेयर कर रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, वहां से इसको मंगा सकते हैं, सस्ते में मिल जाएगी। और दूसरी बात, हमें फॉलो कर सकते हैं हर जगह पे, डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए गए हुए हैं, ठीक है। और तीसरी बात भी सुन लो भाई हमारी, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, पसंद आए तो आगे शेयर कर देना, और नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना भाई शेवर के बारे में आपको कैसी लगी है। ये बहुत अच्छा गैजेट है भाई आप लोगों के लिए, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। और बहुत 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 ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करो अपने दोस्तों को, सब जगह कि शेवर को मंगाए, यूज़ करे। बहुत हेल्पफुल शेवर है भाई, बहुत ही हेल्पफुल, झंझट ही नहीं है आजकल ब्लेड मारने का। आपको पता होगा ब्लेड लगाने से बियर्ड की जो स्किन है वो हमारी ब्लैक हो जाती है, तो आप इसको यूज़ करो, कोई स्किन ब्लैक भी नहीं हो रही है, कुछ भी नहीं हो रहा है, तो बेस्ट है, मंगाओ। फुल रिव्यू आपको दे दिया मैंने, यूज़ करके दिखा दिया सब कुछ। बाकी जो करना है आपको करना है, मुझे कुछ नहीं बोलना, सारी चीजें आपके हाथ में, करो गाइस करो, ठीक है ना। और चलो फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सी you, tata bye bye, जय हिंद। और अपने भाई के Everything Vlogs को सब्सक्राइब करके जाना। Okay bye guys.